नमस्कार फ्रेंड्स, मैं संतोष पाटिल, Santosh Roofing के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसे कि हम काफ़ी सारे roofing का काम करते हैं, उसमें कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि हमारा जो स्ट्रक्चर रहता है, बिल्डिंग का जो स्ट्रक्चर रहता है, उसके ऊपर ज़्यादा वेट नहीं दे सकते हैं। उस कंडीशन में हम अगर मैंगलोर टाइल लगाते हैं, क्ले टाइल लगाते हैं या फिर कोई मिनरल टाइल लगाते हैं, ओके, या फिर इम्पोर्टेड टाइल लगाते हैं, तो उसमें कभी-कभी ये होता है कि उसका वेट थोड़ा सा ज़्यादा होने की वजह से हम उस बिल्डिंग के ऊपर वो टाइल नहीं लगा सकते हैं। तो हमें कोई ऐसा ऑप्शन होना चाहिए, मतलब रिक्वायर्ड होता है कि उसका लाइट वेट जो है वो कम हो और उसका जो लुक है या फिर हम ऐसे बोल सकते हैं वो दिखने में आपको टाइल जैसा ही दिखना आ, दिखना चाहिए। तो फिर इसके लिए काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है जो कि Stone coated sheet बोलते हैं। जैसे कि उसमें एल्यूमिनियम और गैल्वनाइज मिक्स रहता है वो शीट में, और उसके ऊपर जो एस्फाल्ट रहते हैं उसको पेस्ट किए जाते हैं, जिसकी वजह से उसका जो लुक है वो टाइल का भी लुक देता है। और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात है कि उसकी जो क्वालिटी रहती है वो काफ़ी बढ़िया रहती है। आज हम जाके साइट पे देखेंगे कि उसका इंस्टॉलेशन कैसे होता है, प्रोडक्ट क्या है। तो चलते हैं अभी हम डायरेक्टली साइट पे।
पहले हम देखेंगे कि Stone coated sheet होती कैसे है और उसकी स्पेसिफिकेशन क्या है। तो ये जो है Stone coated sheet है, ओके, उसका जो मटेरियल है वो एल्यूमिनियम और गैल्वनाइज मिक्स रहता है और जिससे बनी रहती है, और ऊपर स्टोन्स रहते हैं जो कोटिंग वाले रहते हैं। जनरली उसकी जो यहाँ से यहाँ तक अगर लेंथ लेते हैं तो फिर करीब उसका 52 इंच पॉइंट फाइव इंच इतना रहता है, मतलब 52.5 इंच उसका हो जाएगा। और यहाँ से यहाँ पे अगर उसका अगर लेंथ लेते हैं तो फिर 16.5 इंच उसकी लेंथ है। अगर उसका कवरेज एरिया देखते हैं तो फिर 14.25 इंच बाय 50 इंच तक यहाँ से यहाँ तक हो जाएगा। अगर एक शीट कवरेज देखते हैं तो फिर लगभग 5 फीट कवरेज करती है। तो ये इसका एक ऑन एन एवरेज स्पेसिफिकेशन रहेगा। अभी हम देखेंगे ऊपर जाके कि वहाँ पे हम क्या-क्या लगा रहे हैं और कौन से मटेरियल वहाँ पे यूज़ कर रहे हैं और कैसे कौन से स्क्रू लगने वाले हैं, हर एक चीज़ ऊपर जाके साइड पे हम अभी देख लेंगे। जनरली ये जो दो पाइप है, ये पाइप और ये वाला जो राफ्टर है, ओके, ये दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है वो करीब 10 फीट का है। 10 फीट का जो अंतर है वो चलना चाहिए या नहीं चले, चलना चाहिए, तो फिर यहाँ पे चल सकता है, क्योंकि Stone coated sheet का जो वेट रहेगा वो करीब पॉइंट फोर फाइव स्क्वायर फीट, मतलब आधा किलो से भी कम रहेगा, तो फिर ये वेट ले सकता है। हाँ, थोड़ा सा बाउंसी हो जाएगा लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि Stone coated sheet टूटने की कोई चांसेस नहीं रहेगी, उसमें भी फ्लेक्सिबिलिटी रहती है। जो राफ्टर लिए गए हैं वो करीब हम उसकी थिकनेस ये देख सकते हैं, ओके, तो ये है यहाँ से यहाँ तक उसकी जो साइज़ है वो करीब 4 इंच है और यहाँ से यहाँ करीब 6 इंच का है। तो 4 इंच बाई 6 इंच का पाइप है और उसकी थिकनेस हमने चेक की थी पहले, तो फिर उसकी थिकनेस करीब थी 4 एम एम तक। और जो पाइप ऊपर लिए गए हैं, जो परली पाइप है, ये देखिए, ये जो पाइप है, ये पाइप है, ये पाइप है, ये जितने भी पाइप है वो है डेढ़ इंच बाई डेढ़ इंच के पाइप है, उसकी थिकनेस है 1.6 एम एम। तो आराम से ये कवर पा रहे कवर कर सकते हैं। अच्छा, सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि उसकी जो डिस्टेंस है, दोनों परलिन की डिस्टेंस, अगर यहाँ से इसका सेंटर और इसका सेंटर अगर हम देखते हैं तो ये आ जाएगा चौदह पॉइंट पच्चीस, मतलब fourteen point two five inches, तो उतना ही होना चाहिए। अगर ये स्पेसिफिकेशन आपका गलत आ जाएगा, दो पाइप के बीच का अंतर, मतलब सेंटर टू सेंटर, ध्यान में रखिए, इसका सेंटर टू इसका सेंटर या फिर ये एंड टू ये एंड, ये जो अंतर है वो चौदह पॉइंट पच्चीस मतलब फोर्टीन पॉइंट टू फाइव इंचेस ही होना चाहिए। अगर ये गलत हो जाता है, मतलब ये अगर चुकता है आपका, तो फिर टाइल बैठना बहुत मुश्किल हो जाएगा। ये देख सकते हैं आप, ध्यान में ध्यान दे सकते हैं यहाँ पे राफ्टर काफ़ी बढ़िया तरीके से लगाए गए हैं। उसकी जो लाइन लेवल है ये एकदम परफेक्ट है और जो परलिन है वो भी एकदम लाइन टू लाइन परफेक्ट है। तो वैसे होना चाहिए, तभी Stone coated sheet आराम से बैठ सकती है यहाँ पे।
जैसे कि अभी हम देख रहे हैं यहाँ पे जो परलिन है उसके ऊपर जो शीट लग रही है वो ज़्यादा से ज़्यादा ये देखिए यहाँ से यहाँ तक ये अठारह एम एम तक ही लग लग रही है और अठारह एम एम से ज़्यादा हमारे पास कोई ऑप्शन रहता नहीं है। ये देखिए, और उसके ऊपर हम डायरेक्टली उसको स्क्रू से लगा सकते हैं। जनरली जो रूफ टाइल लगाते हैं और Stone coated sheet लगाते हैं उसका सिस्टम थोड़ा सा अलग रहता है। आ, साथ में अगर उसके जो स्क्रू देखते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा एटीन एम एम तक के लंबे होते हैं और सेल्फ टैपिंग होने चाहिए और स्टार हेड वाले होने चाहिए ताकि वहाँ पे जो भी हम शीट लगाए वो सही तरीके से लगे। जनरली जो शीट रहती है उसका जो ओवरलैपिंग रहता है साइड में दो इंच तक ओवरलैपिंग रहेगा। यहाँ पे ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे दो इंच तक ओवरलैपिंग हो जाएगा और बिल्कुल सामने की तरफ जो ओवरलैपिंग रहेगा वो मैक्स टू मैक्स एक इंच तक ओवरलैपिंग मिल जाएगा आपको। जो शीट रहती है काफ़ी हल्की रहती है तो कोई भी एक आध बंदा आराम से उठा के लगा सकता है। और जनरली उसकी जो वेट रहता है हर एक शीट का तो करीब ढाई किलो के आसपास आता है और एक शीट जो होती है करीब पाँच स्क्वायर फीट तक कवर कर सकती है। अगर हम साइड पे काम कर रहे हैं तो ये देख सकते हैं दोनों जो पैर है वो शीट के सामने की तरफ रखे हैं, ना कि बीच में रखे हैं। बीच में रखने से थोड़ी सी हो सकती है शीट बेंड हो जाए। बिल्कुल इसी तरीके से हमें काम करना है या फिर उसके ऊपर कुछ इस तरीके से ही चलना है। मोस्टली आप उसके बीच में कभी भी पैर मत रखिए अगर आप खुद ऐसा कुछ कर रहे तो।
जब भी हम सीट लगाते हैं तो काफ़ी आसान रहता है, देख सकते हैं। अंदर की तरफ से थोड़ा सा हल्का सा ग्रीनिश और सिल्वर कलर आता है। और जब भी हम शीट लगाते हैं तो फिर आपको पहले उसको सेट करके लेना है कुछ इस तरीके से, और दो स्क्रू लगाने हैं साइड में पहले, और उसके बाद में ही बीच का स्क्रू लगाना है। जैसे कि पहले अभी हम ये स्क्रू लगा रहे लगा रहे हैं,
ओवरलैपिंग जो रहता है वो काफ़ी मैंडेटरी रखता है। अगर वो आपको ओवरलैपिंग गलत होता है तो फिर सीट आपकी सही तरीके से बैठेगी नहीं। उसके बाद में ये स्क्रू लगाएंगे साइड वाला, और उसके बाद में तीसरा वाला जो स्क्रू रहेगा वो बीच में लगा देंगे। बिल्कुल कुछ इस तरीके से आपका स्क्रू होना चाहिए। सेल्फ टैपिंग रहेगा तो बहुत बढ़िया है। जनरली ये जो पाइप लगाए गए हैं वो कुछ ढाई एम एम के पाइप यूज़ किए गए हैं, जिसकी वजह से स्क्रू लगाने में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, जिसकी इतनी रिक्वायरमेंट होती नहीं कभी। आप देख सकते हैं इसकी जो ओवरलैपिंग है वो ब्रेक जॉइंट्स होने ज़रूरी है। अगर वो कहाँ पे भी ब्रेक जॉइंट हो जाती है तो फिर चलता है, मतलब आठ इंच दस इंच अगर ब्रेक जो ब्रेक लाइन में जहाँ पे भी मिलता है तो कुछ इस तरीके से आप ब्रेक लाइन ले लीजिए। अदरवाइज़ अगर स्ट्रेट लाइन लेते हैं तो इतना सही नहीं रहेगा। यहाँ पे थोड़ा सा उठा हुआ शीट है लेकिन वो भी आराम से बैठ जाएगा, उसका सेटिंग करना थोड़ा सा बाकी है। फ़िलहाल हमने एक साइड का हिस्सा लगा लिया है, आप देख सकते हैं। लगाने के बाद कुछ इस तरीके से दिखेगा। और यहाँ ये साइड में अभी हमने जस्ट चालू किया है। तो उसकी जो लाइन वगैरह है एकदम परफेक्ट और स्ट्रेट लाइन है। और मतलब इसके लिए तो हमारा जो फैब्रिकेशन होता है वो काफ़ी बढ़िया होना चाहिए। फैब्रिकेशन में अगर कोई गलती की गुंजाइश रहेगी तो फिर ऊपर का काम बिगड़ने के सबसे ज़्यादा चांसेस रहेंगे। जो भी बंदे वहाँ पे काम करेंगे तो फिर आराम से काम कर सकते हैं। शीट में इतनी ताकत होती है कि वो आराम से किसी का भी वेट ले सके। सबसे बढ़िया रहता है कि अगर जिस एरिया में मंकी रहते हैं, जंप करते हैं, तो ये एरिया में बहुत ही परफॉर्मिंग शीट है। <clears throat> बेंड होने के या फिर टूटने के कोई चांसेस नहीं है। ये देख सकते हैं नीचे से जो कलर है थोड़ा सा हल्का ग्रीनिश कलर आता है और सिल्वर भी रहता है। नीचे से कुछ इस तरीके से हमें लुक दिखाई देगा। दिखने में नीचे से भी काफ़ी बढ़िया दिखता है। काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है ये।
एक इजी टू हैंडल ऐसा रूफ प्रोडक्ट है। आप देख सकते हैं बंदे वहाँ पे इजीली खड़ा रह के वहाँ पे काम भी कर सकते हैं। यहाँ तक कि वेट कैपेसिटी जो उसकी है वो भी काफ़ी बढ़िया है। काफ़ी बार हमारी ऐसी कंप्लेंट रहती है कि उसके ऊपर अगर नारियल गिर जाए या फिर मंकी आ जाए तो फिर टूटने के चांसेस होते हैं जनरली roof टाइल में। तो इस प्रोडक्ट में वो सब कुछ नहीं है। रिज एरिया जहाँ पे भी आता है तो कुछ इस तरीके से हम कटिंग करके लगा सकते हैं प्रोडक्ट को, एक दे सकते हैं। जहाँ पे भी आ जाते हैं तो फिर हम उसको कटिंग करके स्क्रू से ही हमें लगाना होता है और उसके ऊपर ली रिज लगाना होता है।
हाँ, जैसे कि अभी हम देख रहे हैं, जहाँ पे कॉर्नर्स आते हैं या फिर जहाँ पे शीट काटने की बारी आती है तो फिर हम इजीली उसको काट सकते हैं, जो कि एमएस कटिंग का ब्लेड होना चाहिए आपको। और कुछ इस तरीके से हम ग्राइंडर से इजीली काट सकते हैं। एक बार हमने मार्किंग करके लिया तो फिर इजी, एकदम इजी ऐसे जैसे कि टीन का जो शीट रहता है तो वैसे ही इजीली एक कट हो जाता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो फिर जो भी कॉर्नर्स एरिया होते हैं, हिप एरिया होते हैं, या फिर जहाँ पे भी ऐसी कंडीशन आ जाती है कि जहाँ पे हमें शीट काटनी है दीवार के बाजू में, तो फिर हम इजीली यहाँ बिल्कुल कुछ इस तरीके से हम काट सकते हैं। ये थोड़ा हाँ क्रूशियल पार्ट है, जब भी हम सीट रीजेस एरिया में काटते हैं और उसके ऊपर हमें रिज लगानी होती है तो फिर बिल्कुल कुछ इस तरीके से हमें बेंड करनी होती है थोड़ी सी, ताकि पानी रिवर्स ना आ जाए। ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये दिखने में थोड़ी सी गंदी दिखती है लेकिन कोई ऑप्शन भी नहीं है, तो यही एक सर उसका सही सिस्टम है। ये देख सकते हैं, थोड़ा सा बेंड करना ज़रूरी होता है। जब तक हम उसको बेंड नहीं करेंगे तो फिर हो सकता है कि रिवर्स में पानी आ जाए। आपके पास बिल्कुल कुछ ऐसी पकड़ होनी चाहिए, हमारे पास नहीं थी तो हमने खुद ही साइड पे यहाँ पे बना ली। तो फिर ध्यान रखिए जब भी आप ऐसा कुछ कर रहे हैं तो फिर ये बेंड होना बहुत ज़रूरी है। एटलीस्ट एक इंच तक ऊपर उठा होना ज़रूरी है। एक बार हमने वो पूरा करने के बाद कुछ इस तरीके से दिखेगा, लेकिन ध्यान रखिए कि जो रिजिस लाइन होती है, मतलब रिज से बड़ी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए अंदर का कटिंग, रिज में वो कंसिडर होना चाहिए। ये देख सकते हैं करीब एक इंच तक उठी हुई है। यहाँ से जो भी पानी आएगा तो रिवर्स में अंदर नहीं जाएगा। ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। दोनों साइड से जो शीट लगी हुई है वो बेंड करने के बाद कुछ इस तरीके का फील आ जाएगा। उसके बाद हमें यहाँ पे रिज रनर बिठाना है। आ, बिल्कुल ये देख सकते हैं आप, ये अभी हमने जो पाइप लगाई है वो डेढ़ इंच बाय डेढ़ इंच वाली है। जब भी हम ये शीट लगाते हैं तो फिर लगाने से पहले तो उसका कुछ खास ऐसे लुक नहीं आएगा। आपको देख सकते हैं यहाँ पे इतना कुछ खास नहीं है, लेकिन एक बार रिज लगने के बाद काफ़ी बढ़िया दिख सकता है और दिखता भी है। चलिए अभी हम रिज देख लेते हैं। रिज की जो स्पेसिफिकेशन रहेंगे वो करीब आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो सामने वाला जो हिस्सा है वो थोड़ा सा उठा हुआ है। एक्चुअली वो सामने वाला नहीं, पीछे वाला हिस्सा है। और इसकी जो यहाँ से यहाँ तक लेंथ है करीब 16 इंच के आसपास है, मतलब एक्चुअली 16 इंच नहीं है, पौने पंद्रह इंच है। यहाँ पे ये थोड़ा सा कर्व है जिसकी वजह से पानी अंदर रिवर्स में नहीं जाता है, यहाँ पे बैठेगा वो बिल्कुल, तो फिर रिवर्स पानी जाने के कोई चांसेस नहीं है।
यहाँ पे स्क्रू करने के लिए जगह है, बिल्कुल वैसे यहाँ पे पीछे भी जगह है, तो वैसे हम स्क्रू भी कर सकते हैं यहाँ पे। बिल्कुल उसके अपोजिट डायरेक्शन में भी वहाँ पे स्क्रू है और ये साइड में भी है। अगर हम <clears throat> अंदर की तरफ से उसको देखते हैं तो फिर हल्का सा ग्रीनिश उसको भी कलर है। ये जो हिस्सा है वो पीछे वाला है और ये जो है हिस्सा वो आ, सामने वाला हिस्सा है। आप देख सकते हैं जो उसकी विड्थ रहेगी यहाँ से यहाँ तक करीब छः इंच के आसपास है।
जब भी हम रीज लगाना स्टार्ट करते हैं तो कुछ इस तरीके से करने होते हैं। जनरली पहला रीज और लास्ट वाला रीज ऐसे कुछ उसमें फ़र्क होता नहीं है। ये देख सकते हैं जो पहला रीज लगा रहे हैं तो उसको भी जो स्क्रू लगने वाला है वो कुछ 18 एम mm का बस हो जाएगा और स्टार हेड होना चाहिए, सेल्फ टैपिंग होनी चाहिए। ये पहला वाला स्क्रू हो गया। जनरली जितने भी रिजेस लगते हैं उसको जनरली एक ही स्क्रू काफ़ी होता है, आप देख सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से हो जाएगा और जगह पे अपने फिट बैठ जाएगा तो फिर हिलने का कोई चांस रहेगा नहीं। बिल्कुल ऐसे कुछ एक इंच तक ओवरलैप हो जाएगा, ये देख सकते हैं। आपको कहाँ से ओवरलैप हुआ है वो भी पता नहीं चलेगा, इतना उसका सही तरीके से फिनिशिंग होता है। ये देखिए बिल्कुल जो लास्ट एंड में जितने भी जगह रहती है कि एक इंच में ही वहाँ पे स्क्रू लगाने की ज़रूरत होती है। बाकी आप आगे कहाँ पे भी स्क्रू मत लगाइए क्योंकि ज़रूरत भी नहीं होती है, और अगर लगाए लगाएंगे तो फिर वो स्क्रू दिखेगा तो उसकी कोई मतलब ही नहीं रहेगा। तो कुछ इस तरीके से हम रीज इंस्टॉल कर सकते हैं। उसकी कुछ लेवल लेवल लाइन लेवल अगर उसकी बिगड़ रही है तो फिर आप उसको बिल्कुल कुछ इस तरीके से सेट कर सकते हैं।
रिज लाइन लगाने के बाद कुछ इस तरीके से दिखेंगे आपको, ये देख सकते हैं। काफ़ी अब बढ़िया तरीके से यहाँ पे रिज लग गए हैं। ये जो ओवरलैपिंग है वो भी काफ़ी बढ़िया है, वहाँ से कोई पानी वगैरह अंदर जाने के कोई चांसेस नहीं है। जितनी ज़रूरत है उतना उसको ओवरलैपिंग मिलता है, तो फिर पानी रिवर्स में जाने के भी कोई चांसेस नहीं है। और थोड़ा सा भाग वहाँ पे उठा हुआ है तो फिर अंदर पानी जाने का कोई भी वहाँ पे वन परसेंट भी डाउट नहीं है। ये देख सकते हैं इजीली स्क्रू भी बैठते हैं यहाँ पे। तो एक काफ़ी बढ़िया प्रोडक्ट है जो रूफ़ के लिए यूज़ किया जा सकता है। ये देखिए यहाँ से पानी अंदर जाना करीब करीब इम्पॉसिबल ही है। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमारा रिज बैठेगा। थोड़ा सा हल्का सा आप आगे लेके आ जा सकते हैं यहाँ पे।
तो थोड़ा सामने से देखते हैं हम, देखिए अभी रिज लगा लाइन लगाने के बाद कुछ इस तरीके से दिख रहा है। काफ़ी बढ़िया। आपको काफ़ी बार टाइल लगाई है, रूफ टाइल लगाई है या फिर Stone coated sheet लगाई है, ये भी पता नहीं चलेगा, इतना बढ़िया उसका लुक। ये देखिए रिज भी काफ़ी सुंदर दिखते हैं यहाँ पे।
तो फ्रेंड्स, ये हमारा वीडियो था Stone coated sheet के ऊपर। मुझे लगता है कि जिन लोगों को लाइट वेट roofing की रिक्वायरमेंट है, उनकी रिक्वायरमेंट ये वीडियो जरूर फुलफिल करेगा। मुझे लगता है कि अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगा है तो फिर ज़रूर आप उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, ताकि उसकी हेल्प काफ़ी और लोगों को भी हो सके। अगर हमारा ये चैनल आपको अच्छा लगा है, वीडियो अच्छा लगा है, तो फिर आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मैं संतोष पाटिल, Santosh Roofing के यूट्यूब चैनल से। धन्यवाद फ्रेंड्स।